हलो दोस्तों स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चनल हर दिन टेक्निकल पर आसा करता हूं आप लोग अच्छे ही होंगे चलिए आज का हमारा जो कॉंसेप्ट है वो बेसिक इलेक्ट्रोनिक्स यानि के इलेक्ट्रोनिक्स का बेसिक क्या है हम कैसे सीख सकते हैं और क्या क्या कंपोनेट्स में यूज होते हैं उनके नाम क्या होते हैं मेरे पास काफी कमेंट थे कि आप कंपोनेट्स के बारे में बता किस तरह से काम करते हैं तो यह सारी चीजों के लिए मेरे पास कमेंट आ चुके थे और सर्किट अवेलिबल तो हैं सारे कुछ चैनल पर लेकिन जो नई लोग हैं जो सीख रहे हैं उन्हें नहीं पता होता और हमारे हाज की और एजुकेशन सिस्टेम है वो कुछ बहुत ही अच्छा काम करता है उसके आगे तो खेल मुझे कुछ क्याना ही नहीं है इंडिया का स्थर बहुत बढ़ा हुआ है क्योंकि वहां तो इस तरह की सिच्छा है और आजकल सिच्छा मिलना बहुत इजी नहीं रह गया है इतना ज्यादा हाड हो गया है कि आप कहीं भी कुछ लेने जाते हैं तो वह इतना ज्यादा हाई लेवल पहुंच गया है कि मीडियम बर्ग तो उसके लेवल पर रहा ही नहीं है चलिए यह अलग टॉपिक है तो इसा कि यहां लिख दिया है और यह पार्ट बन सिरीज है हमारी पार्ट बन है आज जिसमें हम सिर्फ इंट्रडक्शन देखेंगे पार्ट का और अगर सपोर्ट रहेगा आप लोगों का और सही युक करेंगे इस वीडियो की परफॉमेंस सही रहेगी तो आगे 10-15 वीडि आप गूगल से भी पढ़ सकते हैं क्योंकि जरूरी नहीं है कि सारी चीजे मुझे पता हो या फिर मैं यह कहूं कि मैं सब जानता हूं ऐसा कभी नहीं होता इंसान हमेशा सीखता है और लास्ट ताइम चैक सीखता ही रहता है क्योंकि दुनिया बहुत बढ़ी है और यहां चीजे बतलती रहती है तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं देंकि एक्स्प्लेनिशन इन माइवेश यह एक्स्प्लेनिशन मैंने अपने हिसाब से किया कि मुझे जतना आता है मैंने सीखा है उस तरह से बता रहा हूं आपको क्योंकि electronics मेरा कभी सब्यक्ट नहीं था और मेरा जो man field है वो electricals का है तो जैसे मैंने सीखा है वो आपको बता देता हूं बाकि यहां 100% तो किसी को नहीं बता होता और नहीं कोई कह सकता है कि मैं 100% सीख गया हूं तो चलिए सीखते रहते हैं तो दूसरों को भी सिखाएंगे खुद भी सीखेंगे उसी साब से देखते हैं तो यहां देखिए कोई भी सर्केट होता है या कोई आपके पास उपकरड है तो वह चलता है तो एक सप्लाई से अब सप्लाई या तो एसी होगी या फिर डीसी होग वहां से हमें direct DC ही मिलती है और AC हमारा जो होता है वो alternator से मिलती है तो यहां एक symbol है देख लीजिए यह AC का symbol दिया गया है और इसको clarify करने के लिए एक line कीज़ देते हैं बीच में तो देखिए यहां से यह symbol start होता है और एक peak पर जाने के लाद लोट के वापस यहां आ जाता है तो यह एक cycle होता है और एक second में 50 cycles की हमारे यहां पर frequency चलती है चलती है इसको frequency कहा जाता है कि एक second में जितनी वार यह अब डाउन करेगा तो वह एक frequency मायने रखती है एक second की ठीक है तो यह हो गया यहां पर आगे किसी topic में हम इसे पूरा cover करेंगे आज नहीं करेंगे कि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा और इसमें सिर्फ इंट्रेक्शन ही है तो डी सी डी सी का देखिए कुछ इस तरह से symbol बना दिया है मैंने यहां इसको denote करने के लिए यह तरह से दिखाते है ठीक है अब एसी में क्या होता है कि एसी में सबसे और बड़ी लेवल का जहां कंसप्शन है लाइट का तो वहां फेज बैलेंसिंग करते हैं वहां 415 यूज की जाती है अब डी सी का जो है डी सी का कोई कर छोटे पक्का डेसाइड नहीं है क्योंकि यह डिपेंड करती है आपके सर्कुट के वोल्टेज की रिकार्मेंट पर किंटौर्य कि यहां सर्फ इंट्रोडेक्शन ही है औरमाच इंट्रोडेक्शन देखेंगे कि एक सर्कुट में किस तरह की कंपोरेंट्स होते हैं और क्या क्या काम करते हैं वो उनके नाम क्या है तो आज तरिफ नाम और component देखेंगे बाकी अगले वीडियो में एक-एक को हम प्रैक्टिकल और उसका वर्किंग देखेंगे तो वो डिटेल्ड में होगी आगे चलके आज तो से इतना ही देखेंगे तो सबसे पहले जैसे कि यह component आपने देख लिए तो इसमें आपको नीचे भी component देखेंगे और उपर भी देखेंगे इन सबका ही इंट्रोडेक्शन आज हो पाएगा तो यहां देख लिते किसी भी circuit को स्टार्ट करते हैं तो उसमें एक फ्यूज दिया जाता है अब फ्यूज क्या होता है कि प्रोटेक्शन का काम करता है आपके सर्कृट में कहीं भी प्रवर्लोड होता है तो आप Yo ten cheers यहां वन अधाना और यह परत प्दको पुरा नहीं करता या यानिकर को ब्रेक कर देता बीच से यह new hose गया और बड़े बड़े सव्किट में यह तो अभी अपने येट टेप साथ यूज और एलेक्टिकल सर्कुट्स में आज कल मसी यूज की जा रही है और यूंध को सौक है बेसिक में स्टाट कर रहा हूं एनिमेशन वाइरिंग वर्ड पर वहां एलेक्टिकल्स का आप लोग सीख सकते हैं जाके और वह अलग चैनल है यहां सिर्फ इलेक्ट्रोनिक इसका है तो यह देखिए अगला जो है हमारा वह है रिजिस्टेंस होती है और इसका काम होता है कि हमारा करेंट होता है उसको एक लेमिट करती है हमारे requirement के साब से तो यह कई numbers में आती है लग लग तो इससे हमारा जो अवरोध होता है circuit में यानि कि प्रत्रोध और यह resistance value जो होती है वो depend करती है कि आपको circuit को voltage कितना चाहिए या कितना current चाहिए उसको डिसाइड करने के लिए लगाया जाता है resistance ठीक है अब आता है अगला है जो हमारा component वो है diode डायोड क्या होता है एक rectifier है यह और यह rectify का काम करता है यानि कि AC DC काम भी करता है और बाकी और भी काम है और एक बनबे वाल्ब की तरह भी काम करता है यह दो तरह one way NRB की तरह काम करता है जबकि बोल्टेज limiting का काम करता है जितना बोल्टेज इसके across दोनों परों पर होगा आगे जाके जितने बोल्टेज का मतलब यह जेनर लगा होगा उससे हमें उतना ही बोल्टेज आगे मिलेगा तो यह इसका काम हम details में आगे आगे देखेंगे अगला है PF यह एक तरह का capacitor ही होता है और इस यह polarised नहीं होता दरसल आप इसका पिन को किसी भी तरफ बदल के लगा सकते हैं इस पर polarity का कोई effect नहीं पड़ता है तो इसको भी हम details में आगे देखेंगे अगला है कैपिसिटर है यह और इसमें यह polarised टाइप का कैपिसिटर है जिसमें एक minus पट्टी यहां से आपको दिख रहा है और दूसरा सिरा जो होता है वह positive होता है और एक negative होता है यह भी depend करता है इनकी value और voltage यानि कि माइक्रो फेरेड और बॉल्ट में आते हैं यह अलगलग टाइप के और हमें जरुत के साब से लगाते हैं अगला है देखिए ट्राइश्टर तो यह ट्राइश्टर है ट्राइश्टर का काम तो पता ही आपको क्योंकि ट्राइश्टर में एक collector base और एमिटर इस तरह की तीन ही पिने अलगलग होती है बाकि आगे आईजी बीटी है फिर डायक ट्रायक और भी बहुत सारी चीज़े हैं वह हम डिटेल्स में देखेंगे लेकिन दो कैटेगरी ज्यादा यूज होती है ट्राइस्टर और मॉस्पेट तो सर्केट में तो उनके बारे में बता दिया गया होनने के लिए तो काफी कुछ होगा आगे एक कैसी होता है एक तरे का एक सरक्ու Pharisee होता है किसमें सारी यह निकली होती है तो उसे साबniejसे पूरा पैकेज होता है यह वो integrated circuit ही कहलाता है इसलिए आई सी कहा देते हैं स्वाट फॉर्म में इंटीग्रेटर इसके अंदर इसलिए आई सी कहलाया जाता है ठीक है तो आप देखके पहचान लेते हैं कि यह अब यह अलग लग साइस की अलग लग रिक्वार्मेंट के साफ से और जरुतों के साफ से बनाई जाती है अगला है हमारा वह है इंडेक्टर इंडेक्टर आपने देखा होगा तो इसका काम भी हम बरकिंग और वह सारे कुछ अबरकिंग ट्रांसफोर्मर्म यह ट्रांसफोर्मरद ड्रल टायप का है और 192 इसका करता है और सबसे रखा था प्रतbild है उन्हों में इत्यकुत होता है चलिया स्बसे लग रखाना Prague तो यह आज का वीडियो था और उमीद है इसमें आपको समझ आया होगा कि कौन से कंपोनेट का क्या नाम है और किस तरह से दिखते हैं यह कंपोनेंट तो आगे की वीडियो में हम इनकी डिटेल्स बैल्यू और सारा कुछ समझेंगे प्रैक्टिकल के साथ में तो उमीद है आप लोग इस वीडियो को सपोर्ट करेंगे और सेर कर देंगे क्योंकि सेर करने से यह वीडियो ज्यादा लोगों तक रीच करें यह ऊरया थे आशे जार अशे प्रूशार कर से प्रूशार कर दोंकि से नहें यह बाहता है और मैं है प्रूशों करद़ कर दूशार करेंगे यह इनकी यह जडने जर अख गर